अब आज के टाइम में इनका चैनल मोनेटाइज है। अब आपको बता दूं, आप सोच रहे होंगे इस फोन पर ये सारे लोग कैसे जुड़े हैं। हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका चैनल अचानक से डीमोनेटाइज हो गया है। आपके चैनल पर महीने की अर्निंग हो रही थी, आपका चैनल पहली बार अप्लाई किया गया था और आपने बड़े उम्मीद लगाकर अप्लाई किया था। आप बड़ी उम्मीद से यूट्यूब पर काम कर रहे थे कि यूट्यूब से एक दिन मैं लाखों रुपए कमाऊंगा। स्टार्ट तो भले ही मैं कर लूंगा सौ डॉलर से, लेकिन उसे मैं हजार डॉलर महीने का लेकर जाऊंगा। लेकिन इन सभी बातों पर पानी फिर जाता है, आपके सभी काम पर पानी फिर जाता है जब आपके चैनल पर लिखकर आता है Reused Content अपील करिए आप। अब ये Reused Content अचानक से आपके चैनल पर क्यों आता है, कैसे हटेगा और क्या करना होगा, आपको मैं 10 पॉइंट ऐसे बताने वाला हूं। इन 10 पॉइंट को अगर आप समझ लेते हैं, एक एक पॉइंट टू पॉइंट अगर आप समझ जाते हैं, मैं गारंटी लेता हूं आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, एक बार के अंदर मोनेटाइज होगा। इस बात को गारंटी के साथ कह रहा हूं, बस आपको उन बातों को फॉलो करना होगा। जो जो बातें आपको मैं बताऊंगा, इन बातों को अगर आप समझ कर काम करते हैं तो नेचुरली और डेफिनेटली आपका चैनल मोनेटाइज होगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा, दूसरे की वीडियो डालना बंद कर दो। आपको बताऊं, बहुत सारे यूट्यूब पर चैनल है, उस पर दूसरे की वीडियो डाली जाती है। इतनी दूसरे की वीडियो पड़ती है कि उन्हें लगता है कि इससे तो मेरा चैनल ग्रो हो रहा है। मैं आपको बता दूं, वो चैनल बेकार है जिस पर की डीमोनेटाइजेशन होने के बाद एक मिलियन सब्सक्राइबर हो, और मेरे नजर में वो चैनल अच्छा है जिस पर की दो हजार सब्सक्राइबर हो, लेकिन वो चैनल मोनेटाइज हो और उस पर व्यूज आ रहे हो। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आपका चैनल अच्छा हो, आपके चैनल पर मोनेटाइजेशन ऑन हो, भले ही आपके चैनल पर दो चार दस वीडियो ही पड़ी हो, दो चार हजार ही सब्सक्राइबर हो, लेकिन आपका चैनल मोनेटाइज हो, पैसे की अर्निंग कर रहा हो। एक बात ध्यान रखना, दूसरे की वीडियो डिलीट करना है, दूसरे की वीडियो डालना बंद कर दो, बिल्कुल कर दो। अब मैं आपको बताता हूं पॉइंट नंबर दो, दूसरे के चैनल से थंबनेल आप चुरा लेते हैं, टैग चुरा लेते हैं, डिस्क्रिप्शन चुरा लेते हैं, और ये सब चुराने के बाद आप अपने चैनल पर यूज करते हैं। आज ही बता रहा हूं, इस सब चीज को डिलीट कर दो, बंद कर दो। अगर आपने यूज कर रखा तो चेंज कर दो, जाकर चेंज कर दोगे आपकी वीडियो ग्रो भी होगी, बूस्ट भी होगी, लोग देखेंगे और आपका चैनल मोनेटाइज भी होगा। अब मैं आपको तीसरा पॉइंट बताता हूं कि रिप्लाई करने से पहले आप अपने चैनल पर सबसे मोस्ट पॉपुलर वीडियो पर जाओ, सबसे मोस्ट पॉपुलर वीडियो को जाकर देखो। मोस्ट पॉपुलर वीडियो देखने के बाद आप सबसे न्यूएस्ट वीडियो को देखो और सबसे ओल्डेस्ट वीडियो को देखो। क्या इन सभी वीडियो पर आपकी आवाज है, आपकी वैल्यू है, आपका सब कुछ इसमें डिटेल प्रॉपर है, या फिर अगर आपको किसी भी वीडियो में कहीं प्रॉब्लम लगती है तो आप उस वीडियो को डिलीट करना, प्राइवेट नहीं करना, डिलीट कर देना, राइट। ये काम आपको करना है। अब इसी पॉइंट में मैं आपको एक और ऐड कर दे रहा हूं कि आप जैसे ही चैनल पर देखें कि आपके चैनल पर ऐसी वीडियो अपलोड कर दी गई है जब आपका चैनल मोनेटाइज था पहले, ये उस बात को बता रहा हूं जब आपका चैनल मोनेटाइज था और मोनेटाइज में डीमोनेटाइज हो गया है, तो जब डीमोनेटाइज होता है तब आप जाकर देखना लेटेस्ट में आपने कौन कौन सी वीडियो अपलोड की थी और किस वीडियो पर आपके दस हजार व्यूज से ज्यादा आ गए हैं।
अगर आपको लगता है कि आपने दूसरे की वीडियो डाली, उस पर दस हज़ार व्यूज से ज्यादा आ गए और चैनल डीमोनेटाइज हो गया, तो आप उस वीडियो को डिलीट कर देना। उसी वीडियो से आपके चैनल पर रीयूज्ड आया, ये गारंटी के साथ कह रहा हूं, इस बात को ध्यान रखना। अब मैं बात करता हूं पॉइंट नंबर चार की कि चैनल पर कोई ऐसी वीडियो ना हो जिसमें आपका वॉइस ना हो। अगर आपकी वॉइस नहीं है तो उसे डिलीट कर दो। बहुत लोग क्या करते हैं, अपनी आवाज नहीं डालते हैं, दूसरे की वीडियो उठाया, फोटो उठाया, उसमें म्यूजिक ऐड कर दी और अपलोड कर दिया। उन्हें लगता है इसमें एडिटिंग की है, मेहनत की है, ये तो चैनल मेरा ही है, ये तो वीडियो मेरी ही है, इस पर कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, ये चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। मैं आपको बता दूं, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा इस टाइप से। अगर आपका चैनल इन केस मोनेटाइज हो भी गया तब भी आपके चैनल पर Reused Content आएगा। बच के रहना, सेफ रहना, ये ध्यान रखना। पॉइंट नंबर फाइव, अगर आप शॉर्ट की वीडियो डालते हो तो शॉर्ट वीडियो में वॉइस होनी ही चाहिए, आपकी आवाज होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना, या फिर आपका फेस होना चाहिए, आपका परफॉर्मेंस होना चाहिए, आपकी वैल्यू होनी चाहिए। मैं हमेशा बताता हूं, आज फिर बता रहा हूं, अगर आपके वीडियो में आपकी आवाज नहीं है तो आपके वीडियो में आपकी वैल्यू होनी चाहिए। कोई ऐसी नॉलेज इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करिए, कोई ऐसी चीज बताइए जो आपके व्यूअर को नॉलेज मिले, वैल्यू मिले, तब वो वीडियो आपके रीयूज्ड में नहीं जाएगी, तब वो आपका चैनल सेफ रहेगा, इस बात को ध्यान रखना। अब मैं आप पॉइंट नंबर छह बताता हूं कि अगर आपके चैनल पर अपील का ऑप्शन आ गया है, आप अपील करना चाहते हैं तो अपील आप करिए, अपील करके अपने चैनल को मोनेटाइज कराइए। अगर अपील करने का ऑप्शन आया, अब अपील कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूं। अपील करने के लिए आपको ऐसी वीडियो अपलोड करनी है जिस पर आपकी आवाज, आपको ऐसी आप वीडियो अपलोड करनी है जो पांच मिनट से छोटी हो, हिंदी, इंग्लिश, बंगाली किसी लैंग्वेज में आप बना दीजिए। प्लस आपको एक बात और बता दूं कि आपका चैनल जो आप अपील की वीडियो बना रहे हैं, अपने मोस्ट पॉपुलर वीडियो को दिखाइए, लेटेस्ट वीडियो को दिखाइए, आप पॉपुलर वीडियो को दिखाइए, आप ओल्डेस्ट वीडियो को दिखाइए, अपने चैनल के थीम के बारे में बताइए, आप अपलोड क्या करते हैं वो बताइए, कैसे एडिट करते हैं वो दिखाइए यूट्यूब को। ऐसे में अपील वीडियो बनता है। अपील वीडियो मैंने बहुत सारी बना रखी है, चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं अपील वीडियो कैसे बनाते हैं, क्या क्या बोलते हैं, सारी चीजें बता रखी है एकदम एक्सप्लेन करके, ये ध्यान रखना। अब हम पॉइंट नंबर सात की तरफ अगर बढ़ें तो अगर आपका चैनल या एआई या फिर कॉपी पेस्ट वाला है, आपने एआई से रिलेटेड या कॉपी पेस्ट से रिलेटेड आपने अपने चैनल पर वीडियो बनाई है, तो आपको बता दूं कि आप अगर एआई की वीडियो डालते हैं तो यूनिकनेस आपके हर एक वीडियो में होना चाहिए। ये नहीं है कि किसी की वीडियो आपने देखी, उसी का टेक्स्ट उठाकर कॉपी किया और अपने चैनल पर अपलोड कर दिया। हर एक वीडियो आपकी यूनिक होनी चाहिए अगर आप एआई वीडियो बनाकर यूट्यूब से पैसे कमाना चाहते हैं तो, क्योंकि एआई वीडियो से अगर आप यूट्यूब पर पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको यूनिकनेस रखना होगा। जैसे किसी भी टॉपिक पर आप वीडियो बनाइए, जैसे चंद्रयान थ्री अभी लॉन्च हुआ है और पहुंच गया है वहां पर, तो आप इस पर अगर वीडियो बनाएंगे तो आपकी वो वीडियो वैल्यूएबल होगी, आपकी वो वीडियो एजुकेशनल होगी, आपकी वीडियो वो मोनेटाइज के लिए रेडी रहेगी। उस पर अगर एआई की भी आवाज है तब भी ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट छोटी छोटी बातें होती है जिसे हमें ध्यान में रखना चाहिए। अब यहां पर मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे दोस्तों, पॉइंट नंबर आठ, बहुत लोग एक काम सोचते हैं कि मेरे चैनल पर मैंने दूसरे की वीडियो डाल रखी है लेकिन वीडियो डिलीट नहीं करूंगा, नहीं तो वॉच टाइम चला जाएगा। बहुत लोग ये गलती करते हैं कि वो वीडियो डिलीट नहीं करते, प्राइवेट करके मोनेटाइजेशन के अप्लाई करते हैं। मैं आपको बता दूं, ऐसी वीडियो डिलीट करनी पड़ेगी, बिना डिलीट किए आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। आप परेशान रहेंगे, आप मेहनत कर रहे हैं, कोई बेनिफिट नहीं होगा, एक भी बेनिफिट नहीं होगा, आपका चैनल मोनेटाइज होगा ही नहीं, कभी नहीं होगा। मेरे पास ये मोबाइल है, इस पर मेंबर हमारे होते हैं। अभी तक हमने 500 से ज्यादा चैनल मोनेटाइज कराए, इस पे हजारों से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ, और इन सभी के चैनल हमने मोनेटाइज कराने का प्रण किया हुआ है। एक एक करके सबका चैनल मोनेटाइज करा रहे हैं। आपका भी चैनल मोनेटाइज होगा, इनका भी हुआ है। मैं जो जो पॉइंट बता रहा हूं इसको फॉलो करो। मैं आपको बताता हूं आगे अभी क्या क्या और करना है। पॉइंट नंबर नौ, मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ी गलती लोग क्या करते हैं, गलती ये करते हैं स्टार्टिंग में और लास्ट में वो अपनी आवाज डाल देते हैं बीच में, टीवी सीरियल या फिर किसी बाबा का प्रवचन, किसी गुरुजी का वीडियो या फिर कोई ऐसी चीज डाल देते हैं जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हो, वो दूसरे की वीडियो बीच में डाल देंगे, स्टार्टिंग में बोलेंगे, लास्ट में बोल देंगे। ऐसा नहीं करना है। ऐसा करोगे रीयूज्ड आएगा, मोनेटाइज नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। मैं उन सभी महिलाओं को बताना चाहता हूं, उन सभी महिलाओं को बताना चाहता हूं जो घर पर काम करती हैं, रहती हैं, घरेलू महिलाएं हैं, लेकिन उनके चैनल पर प्रॉब्लम यह होता है कि उन्हें पता नहीं होता, वो दूसरे की वीडियो उठा उठा कर डाल देती हैं, बाद में पता चलता है रीयूज्ड आ गया है। तब क्या करना होता है, तब अपनी आवाज डाल के वीडियो बनाना होगा। मेरे पास ऐसे ही एक मैम का वीडियो आया है, मेंबरशिप उन्होंने ली हमारी, और उनसे डिस्कस भी हम कर रहे हैं, उनके चैनल को मोनेटाइज भी कराएंगे, आपको वीडियो में दिखाएंगे जब उनका चैनल मोनेटाइज होगा ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिए, ये चीज ध्यान रखने से आपके चैनल को मोनेटाइज में दिक्कत नहीं होगी। पॉइंट नंबर दस, ये दसवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है और इस दस पॉइंट को आपको समझना जरूरी है, क्योंकि ये पॉइंट बहुत लोग मिस कर जाते हैं। मिस क्या करते हैं, आपके पास ये मोबाइल है, आप कहीं गए हुए हैं, ऐसे आपने कैमरे पर जाकर शूट कर लिया, शूट करने के बाद आपने प्रॉपर शूट किया, आके अपने बढ़िया से एडिट उडिट किया, एडिट करने के बाद उसमें म्यूजिक डाल दी, म्यूजिक डालने के बाद अपलोड कर दिया। अब आपको तो लग रहा होगा ये वीडियो मेरी है, लेकिन मैं आपको यहां पर बता दूं ये वीडियो आपकी नहीं है, ये वीडियो पर रीयूज्ड आएगा, क्योंकि आपकी इसमें आवाज नहीं है, आपकी इसमें वैल्यू नहीं है। तो अगर आपकी वैल्यू नहीं है, अगर आपकी आवाज नहीं है, तो आपको मोनेटाइजेशन में दिक्कत आएगी ही आएगी। कभी भी आप कैमरे से शूट करते हैं तो ये ध्यान रखिए कि वो वीडियो आपकी नहीं होती। अब जैसे डीजे कहीं बज रहा है, आप जाकर मोबाइल से शूट कर लेंगे तो जो सॉन्ग बज रहा है वो आपका हो जाएगा, नहीं होगा ना, वो सॉन्ग तो दूसरे का ही है। तो वैसे ही आप अगर कहीं पर मोबाइल से शूट करते हैं तो आप उसमें व्लॉगिंग करिए। मोबाइल से कोई भी आप कोई भी आइटम को शूट किया तो ब्लॉगिंग में आता है वो, ज्यादातर आप बोलकर बताते हैं, ठीक है। तो आप कोशिश करिए अपने हर एक वीडियो में वैल्यू रखिए, हर एक वीडियो में अच्छे से जानकारी दीजिए, आपका चैनल मोनेटाइज होगा। जैसे यहां पर आप साइड में देख रहे हैं, इनका चैनल मोनेटाइज हुआ, पहले रीयूज्ड आया हुआ था, राइट। अब आज के टाइम में इनका चैनल मोनेटाइज है। अब आपको बता दूं, आप सोच रहे होंगे इस फोन पर ये सारे लोग कैसे जुड़े हैं। मैं आपको बता दूं, हमारी पेड मेंबरशिप होती है जिसका हम मेंबरशिप देते हैं अपने इंस्टाग्राम पेज। इंस्टाग्राम पेज हमारा दो है जिस पर आपको सामने दिख रहा है। ये दोनों इंस्टाग्राम हमेशा ओपन रहते हैं, आप यहाँ पर मैसेज करेंगे, आपको टाइम टू टाइम रिप्लाई मिलेगा। रिप्लाई मिलने के बाद हम वीडियो कॉल करते हैं, वीडियो कॉल पर मैं दिखूंगा, आपसे बात करूंगा, उसके बाद आपको मेंबरशिप दी जाएगी। मेंबरशिप देने के बाद फिर आपके चैनल को रिव्यू किया जाएगा, देखा जाएगा, बताया जाएगा, आप एक एक चीज बताई जाएगी आपको क्या क्या कैसे कैसे करना है।
अपील अगर आपको करना है तो अपील के लिए भी बताया जाएगा, अगर रीयूज हटाना है रीयूज के लिए भी बताया जाएगा, एडसेंस में प्रॉब्लम है उस पर भी बताया जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम में अगर आप फंसे हुए हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आप हमारी पेड मेंबरशिप भी ले सकते हैं। हमने अभी तक 500 से ज्यादा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज कराए हैं, वो भी Reused Content वाले। 200 से ज्यादा ऐसे चैनल मोनेटाइज कराए हैं जिस पर हमने अपील वीडियो बनाई है, और बहुत सारे चैनल ऐसे भी मोनेटाइज हुए हैं कि बहुत सारे लोगों ने हमारी वीडियो देखकर भी मोनेटाइज कर लिया है। तो अगर आपकी इच्छा है, आप जुड़ना चाहते हैं हमसे, हमारी मेंबरशिप लेना चाहते हैं, तो आप आइए हमारे इंस्टाग्राम पर, मैं आपका कर रहा हूं वेट, आप आइए और आप गेट पर खटखटाइए, मैं आपको एंट्री दे दूंगा और आपका चैनल मोनेटाइज करा दूंगा। मैं उम्मीद करूंगा आपने हमारे वीडियो को लाइक किया होगा, चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। मिलूंगा एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Wish you all the very best, thank you very much.